Hello guys and hope you all are doing well. स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए EDS tutorial के अंदर। और काफी सारे लोग मुझसे एक कॉमन क्वेश्चन बहुत टाइम से पूछ रहे थे फॉर EDS कि हम लोग क्या एक्सपोर्ट सेटिंग रखें ताकि हमारी वीडियो अच्छी क्वालिटी में एक्सपोर्ट हो सके थ्रू EDS। तो इस वीडियो में मैं बेसिकली कवर करूंगा 10 बिट 422, आजकल कॉमन हो गया राइट, सब लोग एडिट करने लग गए। और प्रोरेस अगर आप एडिट कर रहे हो प्लस फुल HD एडिट कर रहे हो तो कौन से कोडेक्स को सिलेक्ट कर सकते हो, किस तरीके से आप अच्छी क्वालिटी का आउटपुट ले सकते हो थ्रू दिस EDS। तो ये मैं आज इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। तो स्टार्ट करते हैं बिना वक्त गवाए। अगर आप आए चैनल पे फर्स्ट टाइम तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फॉलो कर लीजिएगा मुझे Instagram फेसबुक पे। अब क्विकली लैपटॉप पे चलते हैं और देखते हैं EDS के स्क्रीन को। सो, यहाँ पे आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मेरी एक वीडियो की टाइमलाइन जो है वो बनी हुई है, ठीक है। अगर आप लोग बिल्कुल नए हैं और आपको नहीं पता कि एक्सपोर्ट कैसे करते हैं क्लिप को, तो सिंपली दो शॉर्टकट कीज हैं EDS के अंदर। तो जैसे मैंने यहाँ कर्सर लिया, ठीक है, मैंने आई दबाया, आई का मतलब है इंसर्ट, और जहाँ पे मुझे जैसे आउट, जहाँ पे भी मुझे you know बीच में से जिस भी कट में से मुझे उसे एक्सपोर्ट करना है वहाँ मैं ओ दबाऊंगा, उसका मतलब होता है आउट, ठीक है। तो इस तरीके से व्हाइट कलर का जो है वो आपको इस तरीके से एक सिलेक्शन मिल जाएगा आपकी क्लिप के ऊपर, ठीक है। एक बार आपने सिलेक्ट कर लिया, जैसे मैंने इस पूरी क्लिप को सिलेक्ट कर लिया, फिर मैं फाइल में जाऊंगा, फाइल में एक्सपोर्ट में जाऊंगा और यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन आता है प्रिंट टू फाइल। तो आप अगर आप F11 प्रेस करेंगे तो वो एक शॉर्टकट की है इसके लिए, और उसको प्रेस करके भी आप प्रिंट टू फाइल पे जा सकते हैं, ठीक है। बट बाय द वे अगर आप उसको नहीं करना चाहें तो इस तरीके से क्लिक करके भी you know menu में जाकर के भी आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पे आपके पास में ये बहुत सारे कोडैक्स आ आते हैं। सो कोडैक्स आप लोगों को नहीं पता है कि क्या होते हैं, तो मैं जैसे क्विकली एक्सप्लेन कर देता हूँ। कोडैक्स बेसिकली एक कंप्रेशन होता है जो कि अप्लाई किया जाता है आपके एक्सपोर्ट में। ये एक इनकोडिंग है जिसके थ्रू आपकी वीडियो क्वालिटी को मेंटेन किया जाता है कि फाइनल एक्सपोर्ट में आपकी वीडियो क्वालिटी कैसे आपको बन के मिलेगी जो भी आपने एडिट कर। तो सपोज अगर आपने 4K शूट किया है right, but you want to take output in full HD, तो हम लोग फिर फुल HD कोडैक्स की तरफ जाएंगे, not in 4K codecs, ठीक है। तो फुल HD कोडैक में जाओगे तो फिर आपको 4K की जगह फुल HD का आउटपुट मिलेगा, पर आपने 4K वीडियो को एडिट किया होगा। पर अगर आपने 4K एडिट किया है देन आप 4K एक्सपोर्ट ले लो सीधे के सीधे, ठीक है। तो मल्टीपल कोडैक्स हैं और सबसे पहले कोडैक्स की बात करता हूँ। देखो बहुत सारे कोडैक्स हैं यहाँ पर, आप देखोगे AVCHD है, AVI है, DV है, DVC Pro है, Grass Valley HQ, Grass Valley HQX, Grass Valley lossless, ठीक है, और अनकम्प्रेस्ड, और हमारे पास H264, H265, MPEG, P2, Quick Time, Grass Valley HQ, Window Media, XAVC, Sony का XAVC भी है, और XDCAM कोडैक भी आपको मिलते हैं। प्लस ऑडियो के लिए भी देयर इज अ, अगर केवल आपको ऑडियो को एक्सपोर्ट लेना है तो उसके लिए भी यहाँ पे डेडिकेटेड एक you know codec आपको मिल जाता है। तो अगर आप 4K export करते हो तो 4K export करने के लिए हमारे पास में दो कोडैक्स हैं, एच एक एच टू सिक्स फोर, ठीक है, एच टू सिक्स फोर पे जा सकते हो। हालांकि मेरी ये अभी फुल एच डी वाली टाइमलाइन बनी हुई है, तो अगर आप 4K डालोगे तो आपको यहाँ पे you know 4K का रेजोल्यूशन नजर आ जाएगा। और आप फुल एच डी और 4K को दोनों को ही एट बिट और टेन बिट पे एक्सपोर्ट ले सकते हो, ठीक है। बट फोर टू टू पे नहीं दिखा रहा है बिकॉज ऑफ ये फोर टू टू को सपोर्ट नहीं करता है। अगर मैं ग्रास वैली एच क्यू पे जाता हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको एच क्यू जो है वो ऑप्शन देता है अमेजिंग एक्सपोर्ट क्वालिटी का। तो ग्रास वैली एच क्यू आपको eight bit four two two, eight bit four two two, eight bit four two two, eight bit four two two dot four और सारे आपको ऑप्शन आपको दे देता है, ठीक है। तो दैट इज ऑल्सो अमेजिंग. और अगर आप you know H Q में अगर आप एट बिट फुटेज को एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो ग्रास वैली एच क्यू भी एक बहुत अच्छा फॉर्मेट है, ठीक है। और फिर हमारे पास में this also H Q X भी है जिसमें आपको टेन बिट फोर टू टू के सारे एक्सपोर्ट के कोडैक मिल जाते हैं। तो ये भी एक प्लगइन है जिसको यूज करके आप ऑफकोर्स you know export ले सकते हो। ये एक लॉसलेस वाला है प्लगइन जो कि लॉसलेस, ग्रास वैली लॉसलेस का मतलब है कि किसी भी टाइप का लॉस आपकी फुटेज में नहीं होगा और उसे वो एक्सपोर्ट करके दे देगा, ठीक है। फिर हमारे पास में एक्सएवीसी वाले फॉर्मेट्स भी हैं। तो अगर आप सोनी कैमरा यूज करते हैं और आप एक्सएवीसी कोडैक पे एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट लेना चाहते हैं तो this codec is also there, जो कि आपको लॉसलेस एक्सपोर्ट देगा अगर आप सोनी कैमरा से एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक। जनरली मैं कैसे एक्सपोर्ट लेता हूँ फुल एच डी क्लिप्स का, मैं क्या करता हूँ कि इस सिंपल इस कोडैक को सिलेक्ट करता हूँ एच टू सिक्स फोर, ठीक है, और इसमें इस प्लगइन को सिलेक्ट करता हूँ जो कि सेंटर वाला प्लगइन है H two six four slash A V C, ठीक है। अगर आपके लैपटॉप में ग्राफिक कार्ड है तो आप H two six four A V C Nvidia, मतलब ये बेसिकली हार्डवेयर यूज करेगा आपके ग्राफिक कार्ड का, बट मेरे लैपटॉप में अभी कोई भी ग्राफिक कार्ड नहीं है, ठीक है, जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक आते हैं इंटेल के वही है। तो मैं यहाँ पे H two six four slash A V C को सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पे क्लिक करूंगा एक्सपोर्ट। जैसे क्लिक करूंगा मेरे पास में एक और पैलेट ओपन हो जाता है। तो आप बेसिकली फोल्डर सिलेक्ट कर सकते हो कि इस फोल्डर में आपको उस पर्टिकुलर क्लिप का एक्सपोर्ट चाहिए, उसका नाम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो और एम पी ई जी फोर यानी एम पी फोर की ये फाइल आपको बना के देगा, ये यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। देन यहाँ पे नीचे एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है जिसे हमें देखना जरूरी है, जो कि होता है इसकी प्रोफाइल और इसकी बिट रेट। तो बिट रेट प्रोफाइल अगर आप देखेंगे आपको ये मिलता है हाई, मिनी, हाई टेन और हाई फोर फोर फोर। तो आप हाई भी रख सकते हो और हाई फोर फोर भी रख सकते हो, ज्यादा बेटर क्वालिटी का एक्सपोर्ट आपको हाई फोर फोर पे मिल जाएगा। But I keep it only high, जहां पे मुझे एक डिसेंट डेटा रेट मिलती है और फाइल साइज भी नॉर्मल मिलता है और साथ साथ में एक्सपोर्ट में भी कम टाइम लगता है, ठीक है। फिर हमारे पास है सीबीआर और वीबीआर। तो सीबीआर का मतलब होता है कस्टम बिट रेट और वीबीआर का मतलब होता है वेरिएबल बिट रेट, ठीक है। So custom bit rate, basically bit rate क्या है पहले ये समझ लीजिए क्या कॉन्सेप्ट है। बिट रेट हम लोग बेसिकली ये डेटा रेट सिलेक्ट करते हैं कि हमारी फुटेज जो है वो कितनी बड़ी और कितनी हाई क्वालिटी की एक्सपोर्ट होगी वो डिपेंड करती है आपके डेटा रेट पे, आपकी बिट रेट पे, ठीक है। तो आपको बिट रेट का सिलेक्शन करना होता है। आप एक्सपोर्ट के टाइम पे अपनी क्वालिटी को रिड्यूस कर सकते हो। अगर आप सपोज करो आपके कैमरे ने 50 एमबीएस, एमबीपीएस की बिट रेट पे फुल एचडी वीडियो शूट करी है, बट आप 50 एमबीपीएस की बिट रेट पे एक्सपोर्ट नहीं लेना चाहते हो बिकॉज ऑफ फाइल साइज बहुत बड़ा हो जाता है, तो हम क्या करेंगे कि हम अपनी बिट रेट को एक्सपोर्ट के टाइम पे कम ज्यादा कर सकते हैं। ऑफकोर्स ये आपकी क्वालिटी को बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालता है, इसीलिए एक डिसेंट बिट रेट सेलेक्ट करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है एक्सपोर्ट के टाइम पे, ताकि आपकी वीडियो क्रश ना हो जाए, ठीक है। तो सीबीआर है और वीबीआर है, दोनों ऑप्शन आपको मिलते हैं। सीबीआर का मतलब होता है कि आपने एक एवरेज बिट रेट सिलेक्ट किया, ठीक है। जैसे मैंने एवरेज सिलेक्ट किया 25, जिसमें मेरा एक डिसेंट साइज बनेगा और क्वालिटी भी कम से कम रिड्यूस होगी, ठीक है। तो एवरेज मैंने सिलेक्ट किया बिट रेट, और जब आप एक्सपोर्ट करोगे तो EDS का जो इनकोडर है वो बेसिकली एनालाइज करेगा एक्सपोर्ट के टाइम पे, इनकोडिंग करेगा उसे, और अपने हिसाब से वो उसकी मैक्सिमम बिट रेट जो है वो, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे हम उसे सिलेक्ट नहीं कर सकते, उसकी मैक्सिमम बिट रेट और एवरेज बिट रेट के बीच में जो है वो आपको फाइल साइज बना के देगा। तो अगर ज्यादा मोशन वाले सीन है तो वहां पे बिट रेट बढ़ जाएगी, और जहां पे कम मोशन है, ज्यादा कम, जहां पे कम मूवमेंट है, वहां पे बिट रेट थोड़ी सी कम हो जाएगी, ताकि फाइल साइज को वो मेंटेन कर सके। फिर होता है variable bit rate. So variable bit rate में आपके पास कंट्रोल है, आप एवरेज और मैक्स बिट रेट को सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो सपोज करो मैंने अगर सिलेक्ट किया कि मेरा 25 एमबीपीएस का बिट रेट आना चाहिए एवरेज, और मैक्स टू मैक्स होकर के वो 55 होना चाहिए। अब इसमें क्या होगा कि EDS जो है वो इन दोनों ही बिट रेट के बीच में मुझे एक बेस्ट ऑप्टिमम रिजल्ट एक्सपोर्ट के अंदर बना के देगा। तो लोग क्या करते हैं, वीबीआर ज्यादा सिलेक्ट करते हैं, बिकॉज सीबीआर में कई बारी बिट रेट थोड़ी सी चेंज हो जाती है, राइट, और क्वालिटी पे भी इंपैक्ट पड़ जाता है। तो लोग सीबीआर की जगह वीबीआर प्रेफर करते हैं, वहां पे अपना एक एवरेज बिट रेट सिलेक्ट करते हैं कि इतना आना चाहिए, और एक मैक्स बिट रेट सिलेक्ट करते हैं। एवरेज मैं 25 रखता हूं और max I will keep around 27 MB। और अगर कोई बहुत ही अच्छी फुटेज है जहां पे मुझे सब कुछ अच्छे से दिखाना है तो I will keep my average bit rate also 50 और मैक्स बिट रेट ऑल्सो 55, ताकि मेरी बेस्ट ऑप्टिमम क्वालिटी का एक्सपोर्ट मुझे मिले। ऑफकोर्स इसमें एक्सपोर्ट टाइम बढ़ जाएगा but quality would be amazing, ठीक है। फिर यहाँ क्वालिटी का ऑप्शन आता है, यहाँ पे आप इसे सुपर फाइन रखना चाहते हैं, नॉर्मल और हाई स्पीड। हाई स्पीड का मतलब है जल्दी से एक्सपोर्ट हो जाएगा, नॉर्मल का मतलब है स्टैंडर्ड ही एक्सपोर्ट मिलेगा, और सुपर फाइन। तो अगेन मैं सुपर फाइन और नॉर्मल इन दोनों में से किसी भी एक पर्टिकुलर ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूं for my export depending on the project. Most of the cases में नॉर्मल रखता हूं और कोई अच्छा प्रोजेक्ट एडिट कर रहा हूं और एक्सपोर्ट कर रहा हूं तो उसे मैं सुपर फाइन पे ले जाता हूं। फिर मैं करूंगा सेव, और अगर आप जीवी जॉब में देखेंगे तो ये रेंडरिंग होना स्टार्ट हो गया। मैं जॉब में ले जाऊं तो एज यू कैन सी ये फुटेज यहाँ पे एक्सपोर्ट हो रहा है। जब तक ये एक्सपोर्ट हो रहा है I just want to give you a quick information कि गाइस EDIUS अगर आप 10 परचेज करने का प्लान कर रहे हो तो आई वुड हाईली रिकमेंड कि EDIUS की ऑफिशियल website से परचेज करो, जिसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड किए हुए हैं। सो EDIUS की ऑफिशियल website पे EDIUS around 18,000 समथिंग रुपीस का पड़ता है। लाइफ टाइम लाइसेंस है, जितने भी फ्यूचर अपडेट्स होते हैं वो आपको कंटिन्यूसली EDIUS में मिलते हैं। जैसे अभी रॉ का अपडेट आया था और दो तीन और नए वीडियो के फीचर्स में अपडेट आए थे एडिटिंग के अंदर, तो वो कंटिन्यूसली आपको अपडेट्स मिलते रहते हैं अगर आप एक ऑफिशियल सोर्स ऑफ website से परचेज करते हैं। इसका एक प्रॉपर लॉगिन आईडी जनरेट होता है, जैसे कि हमारा अडोब का जनरेट होता है, तो आप किसी भी लैपटॉप में कभी भी उसे लॉगिन करके और EDIUS को एडिटिंग में यूज कर सकते हो। So this is how this export functionality work और this is how I select my bit rates. एक और ऑप्शन आता है, अगर आपको अपने एक्सपोर्ट को इंक्रीज अच्छे से बूस्ट करना है तो इंटेल का क्विक सिंक आपको ऑन कर लेना होता है, अपने EDIUS के साथ में उसे सिंक अप कर लेना होता है। उसका एक डिटेल वीडियो जो है वो ऑलरेडी फिल्म एडिटिंग स्कूल, जो कि एक मेरे फेलो क्रिएटर है पाकिस्तान से, जो कि यू नो EDIUS के ऊपर बहुत tutorial भी बनाते हैं, उन्होंने ऑलरेडी डाला हुआ है, तो आप जाकर के उस वीडियो को देख लीजिएगा, बिकॉज मेरे लैपटॉप में इंटेल क्विक सिंक अभी काम नहीं कर रहा है फॉर सम रीजन। मैं एक नया लैपटॉप लेना चाह लेने वाला हूं, तो उसके अंदर मैं आपको वो फीचर ज्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूंगा। So that's it about in this video. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो don't forget to subscribe my channel. Thank you so much guys for watching this. Stay tuned and keep shooting.